हलो फ्रेंट्स, वेलकम टू मैठरे मंतराज, माइ नेम इस अंकुर कुमाज सर्मा, फ्रेंट्स आज का हमारा टोपिक है UPSC Ingering Services Examination Cut-Off सबसे पहले हम एनलाइज करेंगे लास्ट येर की Cut-Off 2018 में जो Cut-Offs गये थे हमारे, उसका फाइनल ये UPSC के दुआरा जो Cut-Off दिये गए हैं, उनको मैं डिस्कस करूँगा, किस तरह का पेपर था, कितना वेकेंसी थी, और इस बार कितनी वेकेंसी हैं, इस बार का पेपर जो था, उसका क्या अनलेसिस है, उसमें भी मैंने काफी लोगों से डिस्कसन किया है, तो मैं आपको सारा Step- Step बताऊंगा, पूरा वेडियो अच्छे से देखना है, और आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखके बताना है, कि जो मैंने Cut-Offs बताई है, आप लोगों को, जो मैं Analysis करके बता रहा हूं, क्या वो आपको सही लग रही है, क्या इस तरह का पेपर बना है, या फिर मुझे जो लोगों ने feedback दिया है, उसमें कुछ problem है, तो वो सब आपको अपने according भी views मुझे बताने है, कमेंट बॉक्स में करके, ठीक है, और next अभी जितने भी exam आ रहे हैं, लाइक, RRB, JEE आ रहा है, SSTJ आ रहा है, और भी technical exams आ रहे हैं, सब के लिए मैं वीडियो बनाने वाला सो उनके लिए भी ध्यान रखिएगा, चैनल को subscribe कर लिजेगा, जैसे ही कोई भी वीडियो में upload करूँगा, तुरंत आपको notification मिलेगा, ठीक है friends, सो आज की वीडियो को start करते हैं, इस वीडियो में अभी इदे को आपको दिख रहा होगा, सामने स्क्रीन पे cut-offs लिखे हुए Engineering Services Examination 2018, इसमें आपको तीन स्टेजिस होते हैं, यह तो सब को पता ही होगा, जो एक्जाम दे रहा है, उसको पता है, तीन स्टेज हैं, फर्स्ट स्टेज को बोलते हैं, में और थर्ड को बोलते हैं, इंटर्व्यू या फिर personality test, फर्स्ट में हमारे दो पेपर होते हैं, जो क हमारा civil का जो cut-off गया था, preliminary के लिए, यह 500 नंबर का paper होता है, आपको पता होगा कि 200 नंबर का हमारा non-tech का paper है, जिसमें हमारा engineering, mathematics, aptitude and other, 10 हमारे non-tech subject हैं, वो सब आते हैं, ethics वगेरा, project management, और भी काफी सारे subject हैं, तो यह सब subject आते हैं, 200 नंबर में और 300 नंबर में हमारा technical exam ह जो total 500 नंबर का exam होता है, prelims, prelims में हमारा 500 में से, जो general का cut-off गया था, civil engineering में 207 नंबर गया था, 500 में से, mechanical का 256, electrical का 230, और electronics and telecommunication engineering का cut-off 213 गया था, in general category, और OVC category में 194, civil के लिए, mechanical के लिए 255, electrical के लिए 218, और electronics and telecommunication engineering के लिए 206, SC category में 169, 220, mechanical में, electrical में 190, और electronics and telecommunication में 173 गया था, SC में, civil में 188, mechanical में 220, electrical में 191, electronics and telecommunication engineering में 155, physical handicap का आपको सामने दिख रहा है, 114, 138, 127 और 125, और respectively हमारा physical handicap 3, तो अब जो एकदम 90% की category में आ जाते हैं, उनके लिए 087, 098 और 071, ये सब cut-off थे हमारे preliminary exam के, जो की out of 500 है, जो students इसमें qualify करते हैं, यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको की, यहाँ पर 6 से 6.5 गुना, जितना हमारे number of vacancy है, 6 गुना के असपस हमारा, 6 times candidates select किये जाते हैं, for mains exam, या फिर stage 2 exam, जिसको conventional type paper भी बोलते हैं, 6 गुना जो candidate हैं, उनका exam दोबारा से होगा, वो इस बार जो हुआ तो 2018 का exam जो दिखा रहा है, वो 1st of July को हुआ था, और next time भी I think July के starting में ही होना चाहिए, ठीक है, सो अभी जो second की mains की cutoff गई है हमारी, mains में दो exam होते हैं, दोनो descriptive type हैं, first exam भी 300 marks का, दूसरा भी 300 marks का, सो total हमारे 600 marks का exam होता है, mains का, ठीक है, सो mains के exam में हमारा कितना cutoff गया है, देखो, mains में जो हमारी cutoff बनती है, वो 500 plus 600 मिलागे, जो प्री प्लस में दोनों का मिलागे cutoff बनती है, सो प्री और mains का नंबर हमारा कितना हो जाता है, 500 plus 600, 1100, सो यह 1100 में से cutoff दिखाई हुई है, जो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, यह cutoff है हमारा 1100 में से, mains की cutoff, ठीक है, इसमें कितना है, civil engineering का है, 546, OVC में है 502, SC में 466, ST में 513, physical handicap 1 में 308, और physical handicap 3 में 161, mechanical engineering की cutoff है, 611 general, 611 OVC, 542, SC, 564 ST, 374, physical handicap 1, और 288 है, physical handicap 2, ठीक है, 3, नेक्स्ट हमारा electrical का भी ऐसी, 541, 488, 452, 481, 303, टेली कम्म्निकेशन और electronics engineering का हमारा cutoff है, 504, 476, 405, 403, 301, ठीक है फ्रेंट्स, यह हमारी cutoff थी, second stage या फिर mains exam की, जो लोग mains exam में qualify करते हैं, वो 2.5 times of vacancy, बिलाओ अगर electrical में vacancy, इस बार जो थी 139 vacancy थी, तो electrical में अगर हमारा देखा जाए तो selection किया गया था, 352 candidates का, ओके 139 vacancy थी, 352 candidates का selection किया गया था, for personality test या फिर interview test, तो personality test में हमारा कितना क्या किया था, 200 number के exam होता है, जिसमें कि हमारा UPSC के head office, ठीक है, वहाँ ही पे जागा है, दो लाओस में जागा ही exam में होता है, personality test, अब इसकी जो final हमारी cut-off जाती है, यह हमारा last stage है, इस exam का, इसमें हमारी cut-off गई थी इस बार, वो थी civil के लिए general category में 710, यह 200 number का होता है हमारा personality test, तो total मिलागे 1100 plus 200, 1300 marks बन जाता है, जो total final cut-off है, वो 1300 marks में से है, civil में general में 710, OBC में 689, और SC में 609, ST में 671, physical handicap 1 में 476, physical handicap 3 में 425, ऐसी mechanical का cut-off आपको दिख रहा होगा, 767, 782, 699, 699, 505 और 551, electrical का cut-off 711 है, जनरल में 691, OBC, 603, ST, 644, ST, और 473, physical handicap 1, electronics and telecommunication engineering में भी आपको दिख रहा है, 660, 648, 566, 524, और 429, यह सब cut-offs हैं, ठीक है फ्रेंट, तो यह हमारी analysis थी 2018 के exam की, 2019 का exam आज ही complete किया है, काफी लोगों से मैंने review लिया है exam का, सब लोगों ने जो review दिया है, उसके according, vacancies हमारी कम है, last year से अगर electrical की बात करूँ तो, ठीक है, electrical में अगर हम vacancy की बात करें तो है, 93 कुछ ऐसे ही बता रहे से मुझे, जो पता चला है उसके according, ठीक है, जो देखने के लिए मिला वो यह है कि exam जो है, वो last year के comparison में थोड़ा सा difficult है, ठीक है न, क्योंकि उसमें जो non-technical first exam था, वो exam को बता रहे है candidates की, उस exam में एकदम directly question नहीं पूछे गए हैं, जो कि हमारे coaching center से students education ले रहे हैं, gate और engineering services की, वो candidate अगर review दे रहे हैं, तो वो review अच्छा ही होगा, I think so, ठीक है, तो उसमें उसमें उन्होंने क्या बताया है, कि जो हमारा exam था, वो एकदम direct questions नहीं पूछे गए थे, गुमा फिरा के question पूछे गए थे, थोड़ा सा मतलब बोल सकते हैं कि last year के comparison में difficult exam था, क्योंकि last year का exam मैंने देखा, उसमें exam में जायतर questions पूछे गए थे, जो कि हमारा एकदम numerical type के question थे, तो उनमें गलत होने की chance कम रहते हैं, लेकिन आज के paper में numerical type question कम थे, ठीक है ना, इसी वेसे तो थोड़ा सा difficult हो सकता है, अभी vacancy भी थोड़ी सी कम है, तो इसकी वेसे cut off ज़्यादा जाने चाहिए थी, लेकिन हमारा paper थोड़ा सा difficult होने की वज़े से, वैसे technical का paper ज़्यादा difficult नहीं था, टेक्निकला paper कर लिया होगा लोगोंने, बठा थोड़ा सा tricky था, ठीक है न, कुछ questions मतलब बहुत सकते हैं कि हाथ इनकी वएसे difficult हो सकता है, क्योंकि जैसे कि अगर electrical का मुझे review मिला है, तो electrical में बोलने हैं, लोग की microprocessor अगरा questions ज़्यादा पूछे गए थे, computer fundamental की questions ज़्यादा थे, और communication circuit के ज़्यादा questions थे, तो इस तरीके से अगर इस तरह कोशन डाले जाएंगे, और एक material science ज़्यादा पूछा गया था, थोड़े बहुत कोशन थे, जो ऐसी उल्टे सीधे तरीके से पूछ दिये गए थे, तो इस तरीके से थोड़े बहुत कोशन का level बढ़ गया, तो उसके according अगर हम देखें तो cut-off कम जाना चाहिए था, but according to our vacancy details, vacancy हमारी कम है, so vacancy कम होने की वेशे हमारा cut-off almost उतना ही रहेगा, अगर मैं बात करूँ civil engineering की तो cut-off हमारा 210 से लेके 215 या 20 के बीच में रहने वाला है, mechanic general cut-off मैं बता रहा हूँ, उसके according आप, इसका OVC ST ST का भी देख सकते हैं, ठीक है न, जो हो तो आपको दिखे रहा है कितना difference रहता है, और mechanical engineering में आपका रहेगा cut-off 250 के nearby, उसके बाद electrical का 230 से 240 के बीच में cut-off रहेगा, electronics and telecommunication का जो cut-off रहेगा, वो 213 cut-off था पिछली बार, इसमें cut-off में थोड़ी बहुत increment हो सकता है, 225 के असपास तक ये cut-off जा सकता है, ठीक है फ्रेंट्स, अभी आपको में बताया कि civil engineering में जो आपका cut-off जाएगा, वो 210-20 के बीच में रहेगा, mechanical का cut-off रहेगा, वो 250 के असपास ही रहेगा, और जो electrical का cut-off है, वो 230-40 के बीच में रहेगा, और electronics and telecommunication engineering का cut-off है, वो 225 के असपास तक जा सकता है, ठीक है, सो मिलते हैं बाकी next video में, तब तक के लिए आप तैयारी करते रहेए, और जिन जिन लोगों ने exam दिया है, सब को good luck from my side, और चैनल को subscribe याद जलूर कर लेना, क्योंकि अभी बहुत कुछ चीज़ें में पढ़ाने वाला हूँ आपको, अच्छे सी चीज़ें मिलेंगी पढ़ने के लिए, electrical से related, electronics से related, और भी कही चीज़ें में पढ़ाऊंगा, आपको SST, CGL और इन सब का भी काफी चीज़ें में पढ़ाने वाला हूँ भी, बाकि मिलते हैं नेक्स वीडियों, तब तक के लिए good bye.